एक पिता अपने आयस बेटे के चमबर में जाकर उसके कंदे पर हाथ रखकर खड़ा हो गया और प्यार से अपने बेटे से पूछा इस दुनिया का सबसे सक्तिसाली इंसान कौन है बेटे ने बाप को बड़े प्यार से हस्ते हुए कहा इस दुनिया का सबसे सक्तिसाली इंसान मेरे अलावा और कौन हो सकता है पिता को अपने बेटे से यह उम्मीद नहीं थी पिता को इस चवाब की आसा नहीं थी उस पिता को पूरा विश्वास था कि हमारा बेटा कर्ब से कहेगा पिता जी दुनिया के सबसे सक्तिसाली इंसान मेरे लिए आप ही हो क्योंकि आप ही ने मुझे इस काबिल बनाया कि आज मैं यहाँ पर हूँ पिता जी पूरी तरह से मायूस और उदास हो गए उस पिता की आखे पूरी तरह से नम हो गई उनकी आखे छल छला आई उनके आखों से आशु आने लगे पूरी तरह से उनकी आखे भर आई पिता अपने आशुओं को बोस्टे हुए चेमबर के गेट को खोल कर बाहर निकलने लगे लेकिन उन्हाओं ने एक बार फिर पीछे मुड़ कर अपने बेटे से पूछा एक बार फिर बताओ इस दुनिया का सबसे सक्तिसाली इंसान कौन है क्या तुम सच में इस दुनिया का सबसे सक्तिसाली इंसान हो बेटे ने इस बार का पिता जी नहीं मैं नहीं हूँ आप हो सिर्फ आप हो इस दुनिया का सबसे सकतिसाली इंसान मेरे लिए सिर्फ आप हो और कोई नहीं पिता जी अब बास सुनकर आच्चा देशकीत हो गए और बोले अभी तो तुम अपने आपको इस दुनिया का सबसे सकतिसाली इंसान बता रहे थे अब तुम मुझे क्यों बता रहे हो बेटा मुस्कुराते हुए अपने पिता जी को सामने बिठाते हुए कहा पिता जी उस समय आपका हाथ मेरे कंदे पर था और जिस बेटे के कंदे पर या सिर पर पिता का हाथ हो वो बेटा दुनिया का सबसे सक्ति सालिय इंसानी होगा न पिटा की आँखे फिर से भर आए लेकिन इस बार पिटा के आँखों में खुसी के आँसू थे और उन्होंने अपने पेटे को कस के गले लगा लिए और बोले मुझे गर्ब है कि तुम मेरे बेटे हो दोस्तों एक बात याद रखना दुनिया में केवल एक पिटा ही ये कैसा इंसान है जो चाहता है कि मेरे बच्चे मुझे से भी ज़्यादा कामयाब हो जो पिटा के पैरो को छूता है वो कभी गरीब नहीं होता जो मा के पैरो को छूता है वो कभी बतनसीब नहीं होता जो भाई के पैरो को छूता है वो कभी गमगीन नहीं होता जो बहन के पैरो को छूता है वो कभी चरित्रहीन नहीं होता जो गुरू के पैरो को छूता है उस जैसा कोई खुसनसीब नहीं होता मेरा साहस, मेरा इज्जत, मेरा सम्भान है पिता मेरी ताकत, मेरी पुझी, मेरा एहसास है पिता घर के एक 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 इट में है सामिल, उनका खून पसीना सारे घर की रवनक, सारे घर की सान है पिता मेरी इज्जत, मेरी सोहरत, मेरा रुथवा, मेरा मान है पिता मुझको हिम्मत देने वाले अभी माने पिता सारे रिष्टे उनके तम से, सारे नाते उनसे है सारे घर की दिल की धड़कन, सारे घर की चाने पिता सायद रब ने दे कर भेजा फल, ये अच्छे कर्मों का उसकी रहमत, उसकी नेमत, उसका वर्दाने पिता अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कीजी चैनल को और दबाइए बेल आइकन को ताकि मोटिवेशन के नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलता रहे